हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हर रोज़ की तरह टॉप 20 जीके जीएस क्वेश्चनों की, जो कि आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए, जैसे कि उत्तराखंड पुलिस, कांस्टेबल और एसआई दोनों के लिए, बीडीओ बीपीडीओ का जिन्होंने फॉर्म भरा है उनके लिए सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ तो यही भर्ती है। पटवारी लेखपाल, पटवारी लेखपाल और कनिष्ठ सहायक जो सभी आपके आगामी फॉर्म है या जो भी और कोई भर्ती है, सभी के लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। काफ़ी दोस्तों हेल्पफुल रहेगी, आपको काफ़ी मदद मिलेगी। हर रोज़ की तरह मैं आपको बता दूं कि दोस्तों इसमें जो लूसेंट की बुक है वहाँ से प्रश्न लिए गए हैं और बाकी तीन चार बुक और है मेरे पास, जैसे कि परीक्षा वाणी होगी जिस ऑब्जेक्टिव टाइप में जो आती है, एसएससी की होगी, घटना चक्र की बुक से मैंने इसमें प्रश्न लिए हैं जो कि किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चन हमारे जो यूकेएसएससी के द्वारा पेपर कराए गए हैं या यूबीटीआर के द्वारा, उन क्वेश्चनों को भी इसमें लिया गया है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। 20 क्वेश्चन है, 10 से लेकर 15 मिनट की आपकी वीडियो रहती है और आपको 20 में से आपके कितने से हुए ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहता है। तो शुरू करते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को। दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, यह है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को उत्साहित किया गया है तथा इस प्रथा का प्रतिषेध किया गया है। अब आपने एक पढ़ा होगा, आपके आपको ये प्रश्न बिल्कुल आता होगा, आपने सिर्फ इतना पढ़ा होगा कि अस्पृश्यता का अंत, बाकी आप इसके अंदर जानते होंगे बहुत कुछ। अस्पृश्यता का अंत ये आपने पढ़ा होगा अनुच्छेद 17, तो आपका उत्तर है बिल्कुल आ गया है। आयोग, मैंने कहा कि आयोग पहले भी आपको बताया, हमेशा बताता हूँ कि आयोग परिभाषा दोस्तों कुछ भी आपके सामने दे सकता है। आपने सिर्फ अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 17 में है, तो आपका एक नंबर इसमें पक्का हो गया है। बाकी आयोग ने परिभाषा देखिए कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को उत्साहित किया गया है तथा इस प्रथा का प्रतिषेध किया गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 17 में। अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 19 में हो जाएगा दोस्तों स्वतंत्रता का अधिकार, वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। और अनुच्छेद 20 में है जैसे कि जो कुछ अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में इसमें बताया गया है। बाकी अनुच्छेद 21 हो जाएगा निजता का अधिकार, जीवन जीने का अधिकार, अनुच्छेद 21 हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों इसमें ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रहता है, जल्दी जल्दी ये क्वेश्चन रहते हैं। अगला क्वेश्चन है विश्व पुस्तक दिवस मनाया कब मनाया जाता है? दोस्तों चाहे विश्व पुस्तक दिवस कोई भी दिवस हो, एक ना एक हर तीसरे एग्जाम में या हर दूसरे एग्जाम में आयोग हमेशा क्वेश्चन पूछते रहता है। विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल को, 23 अप्रैल को, 20 मई को या फिर 27 मई को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों विश्व पुस्तक दिवस मनाया जाता है ऑप्शन नंबर बी 23 अप्रैल को। आज दोस्तों 20 मार्च है, तो 20 मार्च को मनाया जाता है जी और के। अब जी से क्या याद रखना है? विश्व गौरैया दिवस।
विश्व गौरैया दिवस, ये भी एग्जाम में आया था। के का मतलब क्या है? विश्व कविता दिवस, कविता अब दिवस, कविता का किसी लड़की का नाम भी होगा विश्व कविता दिवस। तो विश्व कविता दिवस मनाया जाता है कब? 21 मार्च को, यानी कि ये मनाया जाएगा कल को। तो ये आपको याद रखना है, ये भी एग्जाम में पूछ लिया गया था विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है, पटवारी के एग्जाम में आया था पिछली बार। और विश्व पुस्तक दिवस 23 अप्रैल को मनाया जाता है, ये आपको निश्चित रूप से याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन तीसरा क्वेश्चन है, इसी तरह से हम जल्दी जल्दी चलेंगे। 20 क्वेश्चन है, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये आपको बताना है। उन्नीस सौ पिचासी में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ इक्यानबे में या फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी सोचा है आप बिल्कुल सही हैं, जिन उत्तर ऑप्शन नंबर बी दिया है उन्नीस सौ पैंसठ, आप बिल्कुल सही हैं। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। अगला और महत्वपूर्ण प्रश्न, सभी के सभी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। गांधी जी का दांडी मार्च साबरमती से किस तिथि को प्रारंभ हुआ और किस तिथि को दांडी पहुंचा, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। महात्मा गांधी जी द्वारा जो दांडी मार्च है वो किस तिथि को प्रारंभ हुआ था और किस तिथि को दांडी पहुंचा था, तो साबरमती ये आपको बताना है। 12 मार्च 1930 से और 5 मार्च 1930 को, या ऑप्शन बी है 22 मार्च 1930 ईस्वी और 15 अप्रैल 1930 ईस्वी, 8 मार्च 1930 ईस्वी और 15 मार्च 1930 ईस्वी। अगला है 15 मार्च 1930 और 10 अप्रैल 1930। इतने में आपने अपना उत्तर सोच लिया होगा, बिल्कुल आपने सही सोचा है ऑप्शन नंबर ए, 12 मार्च 1930 ईस्वी और 5 अप्रैल 1930 को। 12 मार्च को शुरू और दांडी पहुंचा था पाँच मार्च नहीं, पाँच अप्रैल 1930 को। ये आयोग के द्वारा इसी तरह से ऑप्शन बनाया गया था। तो दोस्तों ये इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत में मूल्य संवर्धित कर यानी कि वैट कब लागू हुआ, ये आपको बताना है। 1 अप्रैल 2004 को, 1 मार्च 2005 को, 1 अप्रैल 2005 को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1 अप्रैल 2005 को। बिल्कुल आपने इसका सही उत्तर सोचा, सही उत्तर दिया, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही। याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आ गया है कंप्यूटर का, किसी संगठन के इंट्रोडक्टरी वेब पेज को क्या कहा जाता है? इंट्रोडक्टरी वेब पेज को क्या कहा जाता है? पोर्टल, होम पेज, वेबसाइट या फिर वोर्टल। अब ये वोर्टल तो इसको तो छोड़ दीजिए, वेबसाइट भी नहीं कहते, जो होम पेज होता है इंट्रोडक्टरी वेब पेज होता है, जो होम पेज होता है किसी भी इंट्रोडक्टरी जो वेबसाइट में जाते हैं आप तो होम पेज वही, तो होम पेज हो जाएगा इंट्रोडक्टरी वेब पेज। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका इकोनॉमी से, सैनवेट किससे संबंधित है? बिक्री कर से, उत्पाद शुल्क से, सीमा शुल्क से या फिर सेवा कर से।
तो सैन वैट किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका बिल्कुल सही, उत्पाद शुल्क से। बिल्कुल आपको याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निश्चित रूप से एक नंबर आपका इसमें भी पक्का है। भारत में 1936 में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान का क्या नाम रखा गया? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, भरतपुर राष्ट्रीय उद्यान, हैली राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। अब दोस्तों आपको पता है भारत में 1936 में या एशिया में या उत्तराखंड का उस समय तो उत्तर प्रदेश में, तो 1936 में दोस्तों भली भांति आप जानते हैं इस उद्यान के बारे में, ये हमारे ही नैनीताल और पौड़ी जनपदों में फैला हुआ है हैली राष्ट्रीय उद्यान, वर्तमान नाम है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। 8 अगस्त 1936 को इसकी स्थापना हुई थी, फिर उन्नीस सौ सत्तावन से इसका नाम कर दिया गया कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान दून में है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। भरतपुर राजस्थान में है और कान्हा किस लिए एमपी में है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी किस स्थान से उत्पन्न होती है? अब आप उत्पन्न होती है दोस्तों, ये निकलती है या उद्गम होता है। अब आयोग के द्वारा इसे जो शब्द है यहाँ पर ये आयोग ने पूछा था इस तरह का, तो जैसे भी मिले आपको याद रखना होगा। नर्मदा नदी किस स्थान से उत्पन्न होती है? अमरकंटक, हिमालय, ब्रह्मगिरी या फिर बारालाचा पास या बारालाचा दर्रा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अमरकंटक की पहाड़ी से। बिल्कुल आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए कई बार एग्जाम में आया है, आगे भी आ सकता है। अगला है दसवां प्रश्न है, इसके बाद दस क्वेश्चन और बचे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। अगर आपको हमारा प्रयास प्रयास पसंद आता है और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक निश्चित रूप से आप कर दीजिए और जाते जाते इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी आपको जरूर करना है किसी ग्रुप में। तो अगला प्रश्न है, ये भी एग्जाम में पूछा गया था, सूर्य का पृष्ठीय तापमान आंका गया है 6000 डिग्री सेल्सियस, 12000 डिग्री सेल्सियस, 18000 डिग्री सेल्सियस या फिर 24000 डिग्री, ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सूर्य का पृष्ठीय तापमान ऑप्शन नंबर ए 6000 डिग्री सेल्सियस एग्जाम में आया था, आगे भी आ सकता है। अगला है बक्सर की लड़ाई, यहाँ पर आपको भरना रहेगा किस वर्ष में लड़ाई लड़ी गई, ये आपको बताना है किस वर्ष में लड़ी गई थी। 1576 में, 1526 में, सत्रह में या अठारह सौ सत्तावन में। तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी सत्रह सौ चौंसठ में। 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोधी, लोदी और अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम भारत का, और पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासन से संबंधित हैं? या एग्जाम में आ जाएगा कि रामचरितमानस किसके समकालीन थे, तो कैसे भी आ सकता है प्रश्न, हर्ष, अकबर, वाजिद अली शाह या फिर औरंगजेब। तो रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास, एक क्वेश्चन तो ये आप पक, पक्का है, और अवधी भाषा में अभी भी एग्जाम में आया था और कई बार एग्जाम में बना है, आज से नहीं बहुत पहले से प्रश्न पूछा जा रहा है, आगे को भी पूछा ही जाएगा। अकबर के समकालीन थे गोस्वामी तुलसीदास रामचरितमानस के लेखक, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? ये आपको बताना है। बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? संस्कृत, मागधी, प्राकृत या फिर पाली। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, आपने भी बिल्कुल सही दिया, option number D Pali. Pali बिल्कुल सही उत्तर, बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? अकबर, बाबर, कुली कुतुब शाह या फिर शाहजहां। तो चार मीनार का निर्माण कराया था हैदराबाद में कुली कुतुब शाह ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एग्जाम में पूछा गया था, आगे भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, भूमध्य रेखा पर दिन की अवधि यहाँ पर आपको भरना रहेगा, कितने घंटे की होती है? सोलह घंटे की, चौदह घंटे की, बारह घंटे की या फिर दस घंटे की। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भूमध्य रेखा पर दिन की अवधि होती है, ये हो जाएगी दोस्तों बारह घंटे की। दोस्तों इससे पहले लगभग की पाँच या सात बजे के बीच में हर रोज़ आपको उत्तराखंड की वीडियो दी जाती है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो दोस्तों आप उसे भी देख सकते हैं। अगर आपको ये भी अच्छी लगती है तो इसे भी आप ज़रूर देख सकते हैं, क्योंकि जीके भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस के रूप में आप ले सकते हैं। अगर आपका ज़्यादा टाइम लग रहा है तो आप तीन डॉट हैं यहाँ पर कोने में, स्पीड बढ़ाकर आप देख सकते हैं, दो की स्पीड में, जितनी स्पीड में आप देखना चाहे, दो से ज़्यादा है नहीं, और वन पॉइंट फाइव में भी देख सकते हैं, वन सेवन फाइव में भी देख सकते हैं या वन टू फाइव में भी देख सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। तो अगला प्रश्न है, लोकसभा में स्पीकर का वोट कहलाता है, प्रत्यक्ष वोट, कास्टिंग वोट, ध्वनि वोट, अप्रत्यक्ष वोट। तो लोकसभा में स्पीकर का वोट कहलाता है casting vote, option number C हो जाएगा बिल्कुल सही, आपको याद रखना अगर आएगा तो। अगला है, वह स्थान जहां नदियां समुद्र में मिलती है कहलाता है किनारा। अब किनारा तो एक अलग ही किनारा हो गया, जोड़, झील, अब झील अलग चीज़ है। इसका सही उत्तर हो जाएगा मुहाना। वह स्थान जहां नदियां समुद्र में मिलती है उसे कहते हैं मुहाना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, चूना पत्थर किस चट्टान का उदाहरण है? अवसादी चट्टान, आग्नेय चट्टान, रूपांतरित चट्टान या फिर ज्वालामुखी चट्टान। तो चूना पत्थर किस चट्टान का उदाहरण है? तो ये हो जाएगा अवसादी चट्टान का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल ही सही। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मुखौटा नृत्य शैली का संबंध किससे है? मणिपुरी, कथकली, कथक, भरतनाट्यम। भरतनाट्यम आपको बताना है इनमें से। तो मुखौटा नृत्य शैली का संबंध हो जाएगा कथकली, जो कि है केरल से। कथकली केरल से, भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथक यूपी, मणिपुरी मणिपुर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और आज का आखिरी क्वेश्चन, बाकी मिलेंगे कल को नए धुआंधार क्वेश्चनों के साथ। राष्ट्रीय गन्ना संस्थान है, राष्ट्रीय गन्ना शर्करा संस्थान, अब इस तरह से जोड़ के, बाकी आपने राष्ट्रीय गन्ना संस्थान इतना ही पढ़ा होगा, शर्करा तो खैर अगर आपको नहीं भी याद रखेंगे तब भी आपको आपका इस, आप इसका उत्तर दे देंगे। कानपुर, चंडीगढ़, चेन्नई या फिर मुंबई। तो इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय गन्ना संस्थान कानपुर में हो जाएगा, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी। बाकी शर्करा इस तरह से आयोग वही करता है कि जैसे स्टार्टिंग में ये देखिए आप, वो आयोग आपको निश्चित रूप से, क्योंकि दोस्तों जैसे फॉर्म है, क्योंकि बहुत से लोग भरे रहते हैं, आयोग को सिर्फ उतने हज़ारों लोगों को में से छांट के आयोग को करना पड़ता है, इसलिए तो इसलिए आयोग इस तरह के क्वेश्चन पूछता है घुमा फिरा के। तो ये थे आज के क्वेश्चन। तो मिलेंगे कल को एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, तैयारी करते रहिए।